नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, हकलाना और ब्लड प्रेशर की अद्भुत दवा है ये, एक बार इस्तेमाल करें और फिर देखें कमाल। यह है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। बादाम के पेड़ पर्वतीय क्षेत्रों में अधिक पाए जाते हैं। इसके तने मोटे होते हैं, इसके पत्ते लंबे, चौड़े और मुलायम होते हैं। इसके फल के अंदर की मिंगी को बादाम कहते हैं। बादाम के पेड़ एशिया में ईरान, इराक, सऊदी अरब इत्यादि देशों में अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। हमारे देश में जम्मू कश्मीर में इसके पेड़ पाए जाते हैं। इसका पेड़ बहुत बड़ा होता है। बादाम की दो जातियां होती हैं, एक कड़वी तथा दूसरी मीठी। बादाम पौष्टिक होती है। बादाम का तेल भी निकाला जाता है। कड़वी बादाम में हमें उपयोग में नहीं लानी कड़वी बादाम को हमें उपयोग में नहीं लानी चाहिए क्योंकि यह शरीर के लिए हानिकारक होती है। इससे पुरुषों की पौरुष शक्ति में वृद्धि होती है। यह दिमाग के सभी रोगों को दूर करके उसे मजबूत बनाता है। इससे चेहरा सुंदर और चमकदार हो जाता है। यह प्रमेह उत्पन्न करता है एवं शीतलता प्रदान करता है। आवश्यक सामग्री नोट कीजिए। पाँच बादाम, 25 ग्राम मक्खन, काली मिर्च, 10 ग्राम मिश्री, 250 मिलीलीटर दूध। अब बनाने की विधि जान लीजिए। रोजाना रात को पाँच बादाम भिगोकर फिर छीलकर और पीसकर 25 ग्राम मक्खन मिलाकर कुछ महीने तक लगातार सेवन करने से हकलाना एवं तुतलाना ठीक हो जाता है। साथ ही रोगी को धीरे धीरे बोलने तथा बिना घबराहट के बोलने की कोशिश भी करनी चाहिए। बादाम की दस गिरी और काली मिर्च को लेकर बहुत बारीक पीसकर मिलाकर चाटना भी तुतलाने एवं हकलाने में लाभकारी होता है। रोजाना पाँच से छः बादाम पानी में भिगो कर रख दें। बादाम के फूल जाने पर छिलका उतार कर इसकी गिरी को पीस लें और इसकी 25 से 30 ग्राम मात्रा को मक्खन में मिलाकर खाएं। कुछ महीनों तक इसका सेवन करने से तुतलापन ठीक हो जाता है। बादाम की आठ गिरी को रात को पानी में भिगो कर रख दें और सुबह उसके छिलके उतारकर उसी पानी के साथ पीसकर 200 मिलीलीटर दूध के साथ पागलपन के रोगी को पिलाने से पागलपन दूर हो जाता है। इससे दिमाग भी काबू में रहता है। बादाम की तीन गिरी रात को पानी में डालकर रखें और सुबह उठकर बादामों को साफ सील पर घिसकर चाट कर सेवन करने से निम्न रक्तचाप के रोग में बहुत लाभ होता है। अगर बादाम को घिस कर खाने में कोई परेशानी होती हो तो इसे पीस कर सेवन कर सकते हैं आप। रात को पानी में बादाम की तीन गिरी भिगो कर रख दें। सुबह बादाम को पीस कर 50 ग्राम मक्खन और 10 ग्राम मिश्री के साथ मिलाकर खाने से और उसके ऊपर से 250 मिलीलीटर दूध पीने से निम्न रक्तचाप यानी कि लो ब्लड प्रेशर में बहुत लाभ होता है। जी हाँ दोस्तों, तो देखा आप सभी ने, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।